हेलो दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक मैजिक रेमेडी लेकर आई हूँ। सर्दियाँ चल रही हैं, मौसम चेंज होता रहता है, सर्दी जुकाम की समस्या भी सभी को हो जाती है और सर्दी के कारण सिर दर्द भी रहने लगता है। तो आज उसी के लिए मैं एक Home Remedy लेकर आई हूँ। इसके लिए मैंने यहाँ पर एक Sukha nariyal लिया है और सूखे नारियल में मैं यहाँ पर एक छोटा सा कट लगाऊंगी। एक स्क्वायर शेप में मैं एक छोटा सा पीस इसमें से निकाल दूंगी, जिससे हम इसके अंदर जो सामग्री भरनी है वो आसानी से भर दें। अब ये देखिए, मैं एक ये छोटा सा कट लगा दिया है और अब मैं इसमें Khaskhas को भरूंगी। हमें इस नारियल में आधा Khaskhas और आधा बादाम से भरना है। आपके पास जितना बड़ा नारियल हो आप उसी हिसाब से Khaskhas और सूखे बादाम लीजिएगा, क्योंकि हमें आधा Khaskhas और आधा बादाम भरना है। अब ये देखिए, मैंने यहाँ पर जो Khaskhas लिया है मैं उसको इसमें डालूंगी। अब हम इसको एक चम्मच से डालते हैं तो होता क्या है कि चम्मच से जब हम इस छोटे से होल में डालते हैं तो ये बिखरता है। तो इसके लिए मैं एक फ़नल का यूज़ कर सकती हूँ, लेकिन जिसके पास फ़नल ना हो तो मैं उसके लिए भी बताती हूँ हम इसमें आराम से कैसे डालेंगे। होता क्या है कि Khaskhas के बीज काफ़ी छोटे होते हैं और बिखर जाएं तो इनको समेटना बड़ा मुश्किल होता है। इनको प्लेट में ही रखकर डालना चाहिए। और ये जैसे मैं आपको बता रही हूँ, अगर आपके पास फ़नल नहीं है, स्पून से बिखर रहा है, तो आप इसे बड़ी ही आसानी से इस पेपर की हेल्प से डाल सकते हैं। तो चलिए देखते हैं। ये देखिए, मैं अब इसमें बड़ी ही आसानी से ये सभी Khaskhas इसमें डाल दूंगी। ये जो रेमेडी हम बनाने जा रहे हैं ये पुराने से पुराना सिर दर्द, नज़ला जुकाम, हड्डियों का दर्द सबको दूर करता है। ये काफ़ी अच्छी बड़ी रेमेडी है और ये काफ़ी पुरानी दादी नानी के टाइम से चली आ रही है। ये आपके बच्चों की भी याददाश्त शक्ति को बढ़ाती है। जैसे पढ़ने में मन नहीं लगता है, पढ़ा हुआ याद नहीं रहता है, बच्चों को काफ़ी प्रॉब्लम रहने लगती है, कभी-कभी सिर दर्द रहने लगता है, काफ़ी समस्या होती है, आँखों की कमजोरी हो जाती है, जैसे आँखों से पानी आने लगता है। तो ये चीज़ें सभी इस जो नुस्खे को हम तैयार कर रहे हैं इससे दूर हो जाती हैं। अब ये देखिए, मैं इसमें अब एक एक करके बादाम डाल रही हूँ। बादाम से मैं ये पूरा नारियल भर दूंगी। हमने इसमें Khaskhas डाल दी है। अब मैं ये सभी भरने के बाद इसको बंद करेंगे। अब हल्का हल्का जैसे सिर दर्द काफ़ी लंबे समय से रह रहा है तो वो माइग्रेन का रूप भी ले लेता है। माइग्रेन में कहते हैं कि आधे सिर में दर्द होता है, लेकिन कभी-कभी वो पूरे सिर में भी इतना तेज़ दर्द हो जाता है जो असहनीय होता है। और हम काफ़ी दवाइयाँ खाते रहते हैं जो लंबे समय तक खाने तक नुकसान भी देती हैं। और सभी यही चाहते हैं कुछ हमें Ghrelu Nuskhe मिल जाएं जो हमारी इन बीमारियों को भी दूर कर दें, तो ये उसी के लिए हैं। आप अपने परिवार को सही रख सकते हैं, आपको थोड़ा सा मेहनत की ज़रूरत है ये घर पर कुछ दवाइयाँ बनाने की। अब उनमें से एक ये रेमेडी मैं आपके लिए लेकर आई हूँ। अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और ये बनाने में भी ज़्यादा मुश्किल नहीं है। अब यहाँ पर मैंने दूध लिया है, आप गाय का दूध लें तो ज़्यादा अच्छा रहता है, वरना भैंस का और पैकेट का जो दूध आपके पास हो आप उसे आसानी से ले सकते हैं। अब यहाँ पर मैंने जब ये एक उबाल आने ही वाला था, मैंने तभी ये नारियल इसमें छोड़ दिया है। आप आसानी से आराम से छोड़िए, छींटे न लग जाएं, थोड़ा डर लगता है। कुछ जो पुराने किचन में काम करते हैं वो आसानी से छोड़ देते हैं, लेकिन जो कभी-कभी और पहली बार किचन में आए हैं उनके लिए थोड़ा मुश्किल हो जाता है, क्योंकि वो एकदम डरते डरते छोड़ते हैं और छींटे लग जाती है और सही के बजाय और ज़्यादा नुकसान हो जाता है। तो आराम से ही काम कीजिएगा। अब ये एक जो तेज़ उबाल आता है उसके बाद मैं अपने गैस को सिम कर दूँगी। सिम करने के बाद मैं इसको लगभग एक घंटे तक ये धीरे-धीरे पकाएंगे। धीरे-धीरे पकने के बाद ही हमारा जो ये इसके अंदर Khaskhas है और बादाम है वो एक रामबाण औषधि का रूप लेगी, क्योंकि यही एक अच्छी टेक्निक है इसको अंदर पकाने की। नारियल के अंदर ही पकने से एक अच्छी औषधि बनेगी, दवा बनेगी, क्योंकि इसको हम अलग से भी पका सकते हैं, लेकिन इसको हमें इसके अंदर ही पकाना है। अब ये देखिए हम इसको घुमाते भी रहेंगे और इसके ऊपर भी दूध डालते रहेंगे और इसके ऊपर जो ये मलाई आएगी उसको भी हटाते रहेंगे, जिससे हमारे ये नारियल ऊपर से भी साफ़ रहे। लेकिन फिर भी लग जाता है, उसको हम बाद में साफ़ कर लेंगे। अब धीरे-धीरे करके हमारा ये पक चुका है, जो हमारा नारियल, जो Sukha nariyal था ये, तो अब हम इसको बाहर निकाल लेंगे। बाहर निकालने के बाद अब इसको थोड़ा साफ़ करेंगे और ठंडा करने के बाद में आपको दिखाती हूँ। अब देखिए ये हमारा नारियल पक चुका है और इस पर दूध भी काफ़ी लग चुका है। इसको मैं अब साफ़ कर लिया है। साफ़ करने के बाद अब ये देखिए जो पीस हमने इस पर रखा था कट करने के बाद, अब उसको हम दोबारा से बाहर निकाल लेते हैं। अब ये थोड़ा हमारा गर्म है Sukha nariyal और आसानी से कट भी जाएगा। अब जितना हार्ड होता है Sukha nariyal उससे काफ़ी ज़्यादा इजी हो जाता है ये कटना, क्योंकि ये अभी हल्का हल्का गर्म है, नरम भी हो चुका है। अब ये देखिए अंदर की साइड से थोड़ा बादाम भी चटक गए हैं और हमारी जो Khaskhas थी वो भी अच्छे से पक चुकी है, भुन चुकी है इसके अंदर। तो अब हम ये जो Sukha nariyal है इसके छोटे-छोटे टुकड़े करेंगे और उसके छोटे छोटे टुकड़े अपने हिसाब से कीजिएगा, क्योंकि हमको उसको एक मिक्सर ग्राइंडर में पीसना है, उसको पाउडर बनाना है। तो आपकी मिक्सी जितना छोटे पीसेस को आराम से कर सकती हो, आप उस हिसाब से कीजिएगा। और इस पाउडर का आप एक से डेढ़ महीने तक के लिए एक एयर टाइट डब्बे में भरकर रख सकते हैं और आप इसको एक महीने तक कंटिन्यू दूध के साथ लेंगे। रात में खाना खाने के आधा घंटे बाद जब भी हम दूध पीते हैं, उस दूध से पहले हम ये बड़े आदमी दो चम्मच इस पाउडर का लें और ऊपर से दूध पिएं तो पुराने से पुराना सिर दर्द, हड्डियों का दर्द, आँखों की कमजोरी सब दूर हो जाती है। छोटे बच्चों को आप एक चम्मच दे सकते हैं। अब ये सभी हम पाउडर बनाएंगे। इसमें कुछ जो सामग्री है मैं और भी मिलाऊंगी, मैं वो आपको अभी दिखाती हूँ। जो मैं अब सामग्री मिलाऊंगी उसमें से एक Mishri है, और जो Mishri हमारी पाचन शक्ति को काफ़ी बढ़ाती है, हमारे तनाव को दूर रखती है, ये काफ़ी अच्छी रहती है हमारे डाइजेशन सिस्टम के लिए। अब जो हमारा Sukha nariyal है वो भी काफ़ी अच्छा आयरन का स्रोत है। अब ये देखिए, मैं यहाँ पर इसमें White pepper, सफ़ेद मिर्च कह सकते हैं, भूरी मिर्च कह सकते हैं, वो भी मिलाई है एक टेबल स्पून। और ये Mishri मेरे पास ये वाली Mishri है, अगर आपके पास बड़ी Mishri हो, धागे वाली Mishri हो तो वो ज़्यादा अच्छी रहती है। इस समय मेरे पास वो Mishri नहीं थी तो मैंने इसी Mishri का यूज किया है, क्योंकि मैं आपके लिए वीडियो बना रही थी। मेरे पास अभी नारियल रखा हुआ था तो मैंने अभी इसी Mishri का यूज़ कर लिया है। अब मैंने ये पाउडर बना लिया है और अब मैं इसको एक बाउल में निकाल कर दिखाती हूँ आपको। ये जो स्टोर करके रखना है वो एयर टाइट डब्बे में ही रखना होगा, तभी ये सही रहता है। और ये हमारी आँखों की कमजोरी को दूर करती है। आप इसका यूज करेंगे तो आपको अपने जो कफ है, बलगम है, इन सब में भी काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा नज़र आएगा। ये आपको काफ़ी फ़ायदा देगी। और आपको हमारी ये रेमेडी कैसी लगी हमें ज़रूर बताइएगा। और अब समय है हमारे ब्यूटी टिप का। ब्यूटी टिप में आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ जो नारियल तेल होता है, अगर आपके होंठ काले हैं, उन पर कालापन आ गया है, तो कुछ दिन के लिए आप नारियल तेल उस पर लगाइए तो आपका होठों का कालापन दूर होगा और उसमें चमक आ जाएगी। और इससे अलग अगर आप एलोवेरा जेल में खीरे के रस को मिलाकर लगाएंगे, ये भी आपके होठों के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद रहेगा और कुछ दिन बाद ही आपके जो होठ हैं, लिप्स हैं, वो काफ़ी अच्छे चमक देने लगेंगे और उनका जो कालापन दूर होकर आपके होठ गुलाबी पिंक हो जाएंगे। आपको इसका असर कुछ दिनों में ही देखने में मिल जाएगा। अब ये जो Ghrelu Nuskhe हैं थोड़ा समय लगता है, लेकिन ये आपको रिजल्ट ज़रूर देते हैं। तो आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी, हमारा ब्यूटी टिप कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। नेक्स्ट वीडियो आने तक बाय।